हेलो फ्रेंड्स आज हम बना रहे हैं पालक का सूप जो बालों को कुदर्ती तौर पर काला करता है यह बहुत ही फायदेगा होता है आप एक पर जुरूर ट्राई करें सूप बनाने के लिए हमने पालक लिए शहः लिया है और नमाक अबमने इसम में से एक पेड लिया है बहुत ज़ादा पत्ते नहीं लेने हैं इसमें हम पत्ते तोड लेंगे इस तरह से तोड़ने ये बहुत ही फायदे का सूप बनेगा इस समय से पहले बाल सफेद हो जाते हैं ये उन बालों को काला करेगा बहुत ही फायदे का सूप है आप एक बार बनाएं जरूर और ये एक दो बाल में फायदा नहीं करेगा इसे कम से कम एक दिल महीना पीएंगे तब इसका रिजल्ट सामने आएगा और जो भी इसका रिजल्ट होगा देखकर आप खुद चौक जाएंगे जो नए बाल निकलेंगे वो काले होंगे और जल्दी सफेद भी नहीं होंगे सिर्फ इतने ही पत्ते लेने हैं इन पत्तों को धो लेना है अच्छी तरह से ने धोले दो-तीन बाई इसे अच्छी तरह से धोले जिससे सारी गंदगी निकल जाए अब हम लेंगे एक कप पानी और निक पालक के धूले वे पत्तों को हम इस पानी में डाल देंगे और इसे हम पकाएंगे इसे उबलने देंगे इसे ठीक से बीज में कर दें इसे सारे पत्ते अच्छी से पानी में डूब जाएं पानी में उबाल आ गया है इसे दो-तीन बार जोश देना है जोड से उबल जाए फिर आप धीमे कर दें फिर इसे जोड़ से एक बार उबाल दे इस तरह से दो-तीन बार आपको उबालना है देखे हलका हलका सर रंगा रहा है बहुत ही प्यारा कलर आ रहा है टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है पालक का सूप सोचकर को लोग पीते नहीं है लेकिन यह बहुत टेस्टी होता है बस ही दो-तीन बार उबल चुका है गैस को बंद कर दे शूप तैयार हो गया है इसे छान लेंगे यह देखे बहुत ही प्यारा कलर आया है अब हम इसने मिलाएंगे एक चमच शहर्ट सिर्फ ए चुटकी नमक लेना है इस तरह से एक चुटकी नमक यह सूप तैयार हो गया है इसे हलका गुनगुना पी लें रोज सुबा पी लें सबसे पहले इसे पीना है उसके बाद में आप चाय बगएरा पी यह बहुत फायदेगा है आप एक बार जरूर ट्राइब करें यह पालक में बहुत आईरन होता है आप एक महिना तक पीए के देखें पिला कर देखें और इसके बाद आप इसका रिजल्ट देखें हमारी यह हैर केर टीप साब को कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें थैंक यू झालक मुल प्लीज चरते बाद रिखें बादो